हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, रोज़ की तरह आज भी मैं आपके लिए बहुत ही यूजफुल किचन टिप्स लेके आई हूँ, जिसे शायद आपने कभी ट्राई नहीं किया होगा। बहुत ही यूनिक और एकदम हटके किचन टिप्स है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, इससे आपके घर और किचन का काम आसान और बेहतर हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को देख लेते हैं। दोस्तों, रोटी के डब्बे में हम रोटी तो ज़रूर रखते हैं और रोटी नीचे का ख़राब नहीं हो उसके लिए हम इस तरीके से एक कपड़ा लगा कर रखते हैं कॉटन का। फिर भी आप देखते होंगे कि रोटी की जो नीचे वाली रहती है वो थोड़ा सा गीला हो जाता है और उसे अगर खाना हो तो हमें उसे गर्म करके ही खाना पड़ता है, क्योंकि ऐसे वो इतना गीला हो जाता है कि खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। और देखिए, इसके जो नीचे वाली रोटी है वो देखिए और ये वाली रोटी देखिए, दोनों में बहुत फ़र्क है। ये रोटी बहुत ज़्यादा ही सॉफ्ट हो गया है। तो ये रोटी क्यों सॉफ्ट हुआ है पहले वो जान लेते हैं। जब इसे हम रोटी के डब्बे में रखते हैं तो ये जो कपड़ा है ना नीचे, ये बहुत ही पतला कपड़ा रहता है। वो पूरा जो भाप बनता है रोटी का, पूरा कपड़ा सोख नहीं कर पाता है, जिससे नीचे की रोटी एकदम सॉफ्ट हो जाती है। तो आप कभी भी इस तरीके से कपड़ा लगाकर नहीं रखें, आप इसमें न्यूज़पेपर पहले लगा दें। तो रोटी के डब्बे में पहले इस तरीके से न्यूज़पेपर को फोल्ड कर लें, डबल फोल्ड, और इस तरीके से उसके बेस में लगा दें। फिर आप कपड़े में रोटी को करके इस तरीके से रखें तो जो नीचे की रोटी है वो एकदम फ्रेश रहेगी, बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगी। उसे जब भी आप निकालेंगी, जैसे बाकी की रोटी रहेगी ना वैसे ही रहेगी, बिल्कुल भी गीला या ख़राब नहीं होगा। तो नीचे वाली रोटी अब मत फेंकिएगा। दोस्तों, जब भी हम chopping board का यूज़ करते हैं वेजिटेबल या सलाद को काटने के लिए, तो आपने नोटिस किया होगा कि कभी-कभी हमारा जो chopping board है इस तरीके से हिलते रहता है और जब chopping board हिलता है तो हमें वेजिटेबल को कट करने में बहुत ही प्रॉब्लम होती है। तो आपका अगर chopping board इस तरीके से हिलता है तो आप इस पर ऐसे वेजिटेबल नहीं कट करें, नहीं तो हाथ भी कटने का पूरा चांस रहता है और हमारा जो वेजिटेबल है वो बहुत अच्छे से चॉप नहीं होता है। तो अगर chopping board हिलता है तो आप चाहे तो इसके दोनों साइड में Rubber band लगा दें या फिर आप ये वाला तरीका ज़रूर ट्राई करें। तो आपको लेना है इस तरीके से एक नैपकिन, नैपकिन ले लें या फिर अपने किचन टॉवल को भी आप ले सकती हैं। बस इस तरीके से आपको नैपकिन को बिछा लेना है और इसके ऊपर हमें chopping board को रखकर इस तरीके से सब्जी को कट करना है, बिल्कुल भी नहीं हिलेगा। अगर आपके chopping board में ये प्रॉब्लम है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और आपको सब्जी काटने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगा, आपका काम आसान और बेहतर भी हो जाएगा।
दोस्तों, जब हम किचन में जल्दीबाजी में काम करते हैं तो कुछ गलतियां तो हो ही जाती हैं, जैसे कि तेल गिरना। अगर गलती से तेल गिर जाता है तो उसे क्लीन करने के लिए हम फटाफट से इसे हाथ से साफ़ करने लगते हैं, मगर ये साफ़ तो नहीं होता जल्दी, उल्टा बहुत दूर तक फैल जाता है। तो आप इसे तुरंत हाथ से साफ़ नहीं करें। जब तेल इस तरीके से गिर जाता है तो आप इसके ऊपर थोड़ा सा नमक डाल दें। जो नमक आप अपने किचन में यूज़ करती हैं खाने में, सफ़ेद नमक या फिर सेंधा नमक, वो नमक आप इसमें इस तरीके से डाल दें। बस ध्यान रखिएगा कि हमें नमक पाउडर वाला चाहिए और बस एक से दो चम्मच नमक इस पे डाल दें। अगर तेल ज़्यादा है तो ज़्यादा नमक डालें। कुछ सेकंड के लिए इसे ऐसे छोड़ दें। उसके बाद Tissue paper या फिर कोई ख़राब कॉटन का कपड़ा ले लें और इस तरीके से इसे पोंछते हुए उठा लें। ये देखिए ऐसे। यकीन मानिए फ्रेंड, बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाता है। दोस्तों, वीडियो देखने के बाद मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और साथ में ये भी बताइएगा कि मेरे वीडियो को आप दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं, मुझे खुशी होगी। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने इसको हाथ से इस तरीके से पोंछ लिया और आप देख सकते हैं कि हाथ में बिल्कुल भी कोई तेल नहीं है, यानी ये अच्छे से क्लीन हो गया है। कभी-कभी अचानक से हमारे गले में कुछ इस तरीके से दर्द होने लगता है कि हम पानी भी नहीं पी पाते हैं, खाना तो दूर है, और थूक को भी निगलने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। तो उस टाइम में हमें समझ में नहीं आता है कि क्या करें। मगर कुछ लोगों को याद होगा कि हम जब बचपन में थे तो हमारे दादी मम्मी लोग हमें बोलती थी, पानी को काट कर पी लो। और जिसको नहीं पता होगा उसको सुनकर थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, पानी को कैसे काटेंगे। मगर जब आपको गले में दर्द है, कुछ भी निगलने में प्रॉब्लम हो रहा है, तो उस टाइम आप सुबह में उठते ही पानी को एक गिलास इस तरीके से ले लें और चाकू से कट कर लें, जैसा कि मैंने आपको दिखाया है। जैसे प्लस का साइन रहता है, बस वैसे ही हमें पानी को कट करना है। उसके बाद खाली पेट हमें पानी को पी लेना है। इतना करने मात्र से ही आपके गले का दर्द ठीक हो जाएगा, मगर आपको इसको तीन दिन लगातार करना है। अगर तकिया का कवर पुराना हो गया है, फट गया है, तो आप उसे फेंके नहीं, आप उसे झाड़ू के साथ एक बार ज़रूर यूज कर लें इस तरीके से। तो उसके लिए हमें एक पुराना तकिया का कवर लेना है और अब हम लेंगे झाड़ू। अब यहाँ पर आप कोई भी झाड़ू ले सकती हैं, फूल झाड़ू या फिर आपके पास जो तीली वाली झाड़ू रहती है वो भी ले सकती हैं। बस झाड़ू को तकिए के कवर के अंदर डालना है इस तरीके से। उसके बाद ये निकले नहीं, उसके लिए हमें लेना है एक रस्सी और इसे अच्छे से बांध देना है।
तो इस तरीके से मैं इसे बांध देती हूँ। फ्रेंड, मैंने इस वीडियो में जितने भी सामान का यूज़ किया है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप कुछ ख़रीदना चाहते हैं तो वहाँ से जाकर आप इसे ख़रीद सकते हैं। तो देखिए, मैंने इसको अच्छे से बांध लिया है। अब चलिए इसका यूज़ कर लेते हैं। तो अगर आप पोछा लगाने में प्रॉब्लम हो रही है आपको, या फिर आप पोछा नहीं लगाने का मन है, सिर्फ झाड़ू लगाने का मन है, तो आप क्या करें, इस तरीके से तकिए के कवर के ऊपर थोड़ा सा पानी डालकर इस तरीके से आप झाड़ू लगाइए। जो कचरा रहेगा वो आगे जाते रहेगा, इकट्ठा हो जाएगा और पीछे से आपका जो फर्श है एकदम अच्छे से क्लीन हो जाएगा। जो भी धूल मिट्टी रहेगा सब तकिए के कवर में आ जाएगा। या फिर आप इस तरीके से इसके ऊपर पानी डालकर आप अपने घर को ऊपर से भी क्लीन कर सकती हैं। जैसे कि जाले वगैरह हैं या फिर दीवार के ऊपर मिट्टी जम जाता है ना, हम अगर क्लीनिंग नहीं करें तो ये बहुत जल्दी से गंदा हो जाता है। अगर जाले निकालते हैं तो सिर्फ जाला निकलता है, दीवार नहीं साफ़ होता है। तो उसके लिए भी आप इसे इस तरीके से यूज़ कर सकती हैं। और ये देखिए फ्रेंड, कितना सारा धूल मिट्टी इसमें आ गया है। मैं आपको खोल कर दिखाती हूँ। और देखिए, झाड़ू बिल्कुल भी नहीं ख़राब हुआ है, कुछ भी नहीं टूटा है। तो इससे झाड़ू भी आपका एकदम अच्छे से रहेगा, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। और ये देखिए, तकिए के कवर में झाड़ू को डालकर मैंने इतना अच्छा क्लीनिंग किया कि तकिया का कवर एकदम अच्छे से गंदा हो गया। अब इसे हम अच्छे से धोकर सुखा लेंगे, वापस से फिर हम यूज़ कर लेंगे। तो काटना पीटना भी नहीं है और यूज भी हो जाता है। तो फ्रेंड, वीडियो पसंद आया होगा तो आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा।